नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है बीटीएच ब्रदर प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय शिक्षा this is Amin I from BTH brother. तो दोस्तों, इसमें देखने वाले हम जो बिहार यूनिवर्सिटी की तरफ से हिस्ट्री पेपर वन और एंशियंट हिस्ट्री एंड कल्चर से जो लिए होंगे उन्हीं उन लोगों का भी पेपर वन जो है इसी क्वेश्चन का आप लोग देखिए, क्योंकि क्वेश्चन सेम होता है दोनों में। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, इधर आंसर है तो आप लोग मत कहिएगा कि आंसर इधर है, तो हम अपने सहूलियत के लिए इधर आंसर लिख दिए हैं। हम तो आंसर जानते ही हैं, आप लोगों को बताना है। एक देखिए कह रहा है जहाज गोदी के प्रमाण निम्न में से किस हड़प्पा कालीन स्थल से प्राप्त हुए हैं, तो कहाँ से हुए हैं? करेक्ट आंसर क हो जाएगा, लोथल से हुई है। दो नंबर देखिए, ऋग्वेद में कुल कितने मंडल है, तो करेक्ट आंसर घ हो जाएगा, दस मंडल है। देखिए दोस्तों, इसमें हम टोटल सौ क्वेश्चन देखेंगे, थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा। देखिए दोस्तों, आप लोग पंद्रह से बीस मिनट का वीडियो अपने लाइफ के लिए, अपने भविष्य के लिए नहीं देख पाएंगे तो और क्या देखेंगे हम। दोस्तों इसमें टोटल तीन वीडियो लेकर आएंगे जिसमें लगभग साढ़े तीन सौ क्वेश्चन का संग्रह होगा। सौ इसमें देखेंगे, सौ अगला वीडियो में और सौ आगे का वीडियो में देखेंगे। तीन नंबर देखिए कह रहा है गुप्त शासकों में किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है, तो समुद्रगुप्त को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, घ हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन चार देखिए कह रहा है हर्षचरिता के लेखक कौन है, इसका करेक्ट आंसर बाणभट्ट यानी ग हो जा घ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पाँच नंबर देखिए, निम्न में से दक्षिण भारत के किस राजवंश का उल्लेख संगम साहित्य में नहीं है, तो सातवाहन का संगम साहित्य में नहीं है क्योंकि चोल, पांड्य और चेर है। इस तरह भी पूछ सकता है क्वेश्चन दोस्तों कि संगम साहित्य में उल्लेख किनका है, तो चोल, चेर और पांड्या तीनों ऑप्शन रहेगा। उपरोक्त में सभी तो सभी हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, इसमें साढ़े तीन सौ क्वेश्चन बताएंगे टोटल, इसमें सौ और दो वीडियो और सौ सौ करके, यानी एक में सौ और एक में डेढ़ सौ लेकर आएंगे। उसके बाद दो वीडियो और लेकर आएंगे, इसमें से पूरे का निचोड़ डेढ़ सौ क्वेश्चन का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो आप लोग पहले इसे देखिए, आप लोग इसे पढ़िए, एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़ना ना, छोट छूटा सॉरी छूट नहीं सके, इसके लिए हम पूरा कोशिश कर रहे हैं बेहतर से बेहतर क्वेश्चन दे। छः नंबर कह रहा है देखिए, महमूद गजनवी ने धन के लिए दस सौ पच्चीस ईस्वी में किस प्रसिद्ध मंदिर को लूटा था, तो सोमनाथ क हो जाएगा छः का। सात देखिए कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी शैली यूनानी प्रभाव का परिणाम थी, तो कौन थी, क हो जाएगा गंधार। आठ देखिए प्रयाग प्रशस्ति किसने लिखी, तो ग हो जाएगा हर हरिसेन। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बहुत वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नौ देखिए पृथ्वीराज रासो किसके किसने लिखा है, तो ख हो जाएगा चंद्रबरदाई ने। ये भी बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको भी देखिएगा। दस नंबर का मौर्य शासन का स्वरूप क्या था, तो जो था यह पूर्ण राजतंत्र था, ख हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारह मेगास्थनीज किसके समय भारत में आया था, तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय हो जाएगा ख। चलिए अगला क्वेश्चन बारह देखिए कह रहा है अशोक स्तंभ बनाने के लिए लाल बलुए पत्थर कहाँ से लाए गए थे, तो चुनार से लाए गए थे। करेक्ट आंसर ख हो जाएगा। देखिए दोस्तों, हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी बताए हैं सेम टू सेम क्वेश्चन लड़ा है।
तो इसको भी देखिएगा। क्वेश्चन हम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बेहतर से बेहतर क्वेश्चन सब चुन कर लिए हैं। इसमें से लगभग तीन हज़ार क्वेश्चन से साढ़े तीन सौ क्वेश्चन निकाले हैं, तो आप लोग इसको जरूर देखिएगा, एक भी क्वेश्चन छूटना ना पाए एग्जाम में। तेरह देखिए कह रहा है वर्ण व्यवस्था कब वंशानुगत जाति व्यवस्था में बदल जाती है? तो गुप्तोत्तर काल में। करेक्ट आंसर ग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हम आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, आप लोग जो को जब आपका भविष्य में कुछ करना है तो आप लोग नहीं देख सकते हैं बीस मिनट का वीडियो, तो और क्या देखेंगे। इससे पहले चार सौ वीडियो का संग्रह भी important question history paper one और Ancient History का हो चुका है। दो वीडियो और सौ क्वेश्चन का डाल दिया गया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लगभग हम पूरा मिलाकर आपको एक हज़ार क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे, जिसमें चार सौ क्वेश्चन का हो गया, एक घंटा का वीडियो होगा। और यह जो है पूरा साढ़े तीन सौ क्वेश्चन पूरा मिलाकर एक घंटा का होगा, इसमें लगभग बीस पच्चीस मिनट होगा, उसके बाद बीस पच्चीस मिनट, तो उसको आप लोग जरूर देखिए। उसके बाद इस पूरे क्वेश्चन से डेढ़ सौ question V V I important question निकाल कर एग्जाम से दो दिन पहले या एक दिन पहले आप लोगों को देंगे। चौदह देखिए कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक हर्ष ने नहीं लिखी है? तो हर्ष चरिता जो है नहीं लिखी है, क्योंकि यह जो है किसके द्वारा लिखा गया है, आप लोग कमेंट कीजिए। पंद्रह देखिए कह रहा है अशोक के अभिलेखों का स्वरूप क्या था? तो उपरोक्त में से स्तंभ लेख, शिलालेख और गुहा लेख तीनों था। सोलह देखिए इंडिका की रचना की है तो किसने किया है? मेगास्थनीज ने, ग हो जाएगा सोलह का। सत्रह देखिए अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो यह कौटिल्य है, ग हो जाएगा। अठारह देखिए मौर्य की राजधानी कहाँ थी? तो मौर्य की राजधानी थी आप लोगों का पाटलिपुत्र, ग हो जाएगा। उन्नीस देखिए अंतिम मौर्य साम्राज्य कौन था? तो यह बृहद्रथ था, करेक्ट आंसर ग हो जाएगा। बीस देखिए गुप्त साम्राज्य का संस्थापक कौन था? घ हो जाएगा श्रीगुप्त था। आगे देखिए इक्कीस कर रहा है प्राचीन भारत के महान वैज्ञानिक कौन थे? तो नागार्जुन थे, करेक्ट आंसर ख हो जाएगा। आगे देखिए बाईस देखिए चालुक्यों ने अपना साम्राज्य स्थापित किया था तो दक्कन में साम्राज्य स्थापित किया था, ग हो जाएगा। तेईस देखिए फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, जिसमें विक्रमादित्य कहते हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य कहते हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा। चौबीस देखिए करें सबसे प्राचीन शिलालेख कौन सा है? तो अशोक है, करेक्ट आंसर क हो जाएगा। अशोक के स्तंभ को किसने लिखा था, किसने पढ़ा है? तो प्रिंसेप, जेम्स प्रिंसेप ने। चलिए पच्चीस देखिए कह रहा है अशोक के किस साम्राज्य से संबंधित था? तो मौर्य साम्राज्य क हो जाएगा। आगे क्वेश्चन छब्बीस देखिए किस घटना के बाद अशोक का हृदय परिवर्तन हो गया था? तो कलिंग के युद्ध के बाद ग हो जाएगा छब्बीस का। सत्ताईस देखिए चंद्रगुप्त विक्रमादित्य किसका पुत्र था? तो समुद्र गुप्त का। यहाँ पर देखिए विक्रमादित्य कह रहा है यानी चंद्रगुप्त द्वितीय, तो समुद्रगुप्त का था। अट्ठाईस देखिए कह रहा है जनमेजय किसका पुत्र था? तो परीक्षित का था, करेक्ट आंसर घ हो जाएगा। उनतीस देखिए कह रहा है राजा जनक किस राज्य के राजा थे? तो विदेह के थे, करेक्ट आंसर ग हो जाएगा। देखिए दोस्तों तीस क्वेश्चन हो रहा है, अभी तक हम आप लोगों को नहीं बोले हैं कि सब्सक्राइब कीजिए, तो अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। देखिए दोस्तों हम क्वेश्चन ऐसा दे रहे हैं कि आप लोगों को सौ में से जरूर आप लोग पूरा का पूरा क्वेश्चन टच करके आएंगे, पचास क्वेश्चन। तीस देखिए कह रहा है इनमें से कौन से गुण समुद्रगुप्त के थे, तो उपरोक्त में सभी सही साहित्यानुरागी, विजेता शासक और निर्माता धार्मिक संयुक्त तीनों था। एक देखकर भारत का सिकंदर ने कब आक्रमण किया था, तो तीन सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में। बत्तीस देखिए भारत पर सिकंदर के आक्रमण का क्या प्रभाव पड़ा, तो क्षण भंगुर हो गया था, यानी ग हो जाएगा घ। तैंतीस देखिए कह रहा है भारत और यूनानियों के बीच संस्कृत का आदान प्रदान होता था, तो दो तरफ से, दो तरफा था, यानी इसका ख हो जाएगा तैंतीस का। चौंतीस देखिए सिकंदर के आक्रमण के बाद भारत का प्रथम शासक था, कौन था, चंद्रगुप्त प्रथम मौर्य था। पैंतीस देखिए कौटिल्य किस राजा की सभा में मंत्री था, तो यह जो था चंद्रगुप्त मौर्य में, करेक्ट आंसर ख हो जाएगा। छत्तीस देखिए किस साम्राज्य की मृत्यु उपरांत भारत की राजश्री राजपूतों के हाथ में आई थी, तो हर्षवर्धन के मृत्यु के बाद, करेक्ट आंसर घ हो जाएगा। सैंतीस देखिए कह रहा है समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, इसका करेक्ट आंसर नेपोलियन की भांति महान विजेता था, यानी क हो जाएगा। अड़तीस देखिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उनतालीस देखिए कह रहा है अशोक किसका पुत्र था, तो रामगुप्त का। अशोक किसका पुत्र था, यहाँ पर ग गलत आंसर दिया गया बिंदुसार का। यहाँ पर अशोक जो था किसका पुत्र था, बिंदुसार का, ख हो जाएगा। इसलिए हम कह रहे हैं देखिए हम आंसर जो इधर है गलत भी हो सकता है। चालीस देखिए कह रहा है समुद्र गुप्त मौर्य किसका पुत्र था, तो सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य, तो चंद्रगुप्त मौर्य जो थे किसका, किनका पुत्र थे, जो यह जो है पता नहीं चल पाया है किसका पुत्र, क्योंकि अज्ञात है। चालीस का घ हो जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है चालीस, देख लीजिएगा। इकतालीस देखिए चंद्रगुप्त का अंतिम संघर्ष किसके साथ हुआ था, तो सेलुकस के साथ हुआ था, करेक्ट आंसर क हो जाएगा। आगे क्वेश्चन बयालीस देखिए मेगास्थनीज कौन था, तो यह जो था इंपॉर्टेंट उतना क्वेश्चन नहीं है, रहने दीजिए। तैंतालीस देखिए कह रहा है प्राचीन भारतीय इतिहास जानने का स्रोत है, तो उपरोक्त में सभी जो है पुरातत्व साहित्यिक और यात्रियों का विवरण। चौवालीस देखिए कुषाणों को कहा जाता है, तो कुएई सुवांग कहा जाता है, क हो जाएगा। पैंतालीस देखिए कनिष्क प्रथम कुषाण वंश का राजा था, तीसरा था, यानी ग हो जाएगा पैंतालीस का। छियालीस देखिए अजंता की चित्रकारी किस काल की देन है, तो गुप्त काल की, ख हो जाएगा। सैंतालीस देखिए गुप्त काल में कैसा काल था, तो यह जो था उपरोक्त में सभी प्रौढ़ता, परिपक्वता और पूर्णता था। अड़तालीस देखिए कर रहा है, अड़तालीस उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। उनचास देखिए, उनचास कह रहा है महमूद गजनबी था, तो कैसा था, उपरोक्त में से सभी था।
पचास देखिए कह रहा है महमूद गजनवी के आक्रमण का उद्देश्य था, यानी धन प्राप्त करना, क हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए दोस्तों यह जो है Ancient History का भी क्वेश्चन इसमें आया है तो उसको भी आप लोग पढ़िए, क्योंकि Ancient History वाले भी के लिए अलग से क्या बनाए इसी में देख लीजिएगा। इक्यावन देखिए महमूद गजनवी कौन था? तो यह उपरोक्त में से सभी, एक गाजी इस्लाम धर्म का कट्टर पोषक और एक कट्टर सुन्नी मुसलमान था। बावन देखिए उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। तिरपन पर चलिए, राजेंद्र प्रथम किस वंश और सबसे बड़ा सम्राट था? तो ये चोल वंश का था, करेक्ट आंसर ग हो, ख हो जाएगा। चौवन देखिए चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? तो जो कहाँ थी? वातापी थी, चालुक्य की राजधानी वातापी। देखिए दोस्तों चौवन नंबर क्वेश्चन हो गया, अभी तक हम सब्सक्राइब करने को नहीं कहा है तो आप लोग सब्सक्राइब करें अगर हमारे चैनल पर नए हैं। पचपन देखिए कल्याणी के चालुक्यों का राजवंश स्थापित करने का श्रेय किसको है? तो यह जो है तैलप द्वितीय का। छप्पन देखिए वातापी के चालुक्यों के राजवंश का संस्थापक कौन था? तो यह था जय सिंह था, यानी ग हो जाएगा। संतावन देखिए पुलकेशिन द्वितीय किस राजवंश का सम्राट था? तो यह वातापी के चालुक्य था, ग हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए दोस्तों आप लोगों को आंसर हम बताते चल रहे हैं क्योंकि लंबा वीडियो हो जाएगा, सौ क्वेश्चन कराना है तो आप लोग देख नहीं पाएंगे, लंबा वीडियो होता है तो आप लोग देखते नहीं हैं, इसीलिए जल्दीबाजी करना पड़ रहा है। अंठावन देखिए नरसिंह वर्मन किस राजवंश का सम्राट था? तो यह पल्लव राजवंश का था, करेक्ट आंसर क हो जाएगा। उनसठ देखिए किस सम्राट में मृत्यु उपरांत भारत की राजधानी राजपूतों के हाथ में आई थी? तो हर्षवर्धन के घ हो जाएगा। साठ देखिए किस राज्य काल में परिवर्तित हिंदू धर्म की पुनः स्थापना हुई थी? राजपूत काल में, ख हो जाएगा। अगला क्वेश्चन इकसठ नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पाल वंश की स्थापना किस राज्यों में हुई थी? तो बंगाल में हुई थी, इकसठ का क हो जाएगा। बासठ देखिए कह रहा है राजपूत किसके वंशज थे? तो क्षत्रिय थे, ख हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन तिरसठ देखिए हेवेनसांग कौन था? तो हेवेनसांग जो था एक चीनी बौद्ध भिक्षु था, करेक्ट आंसर ग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चौसठ देखिए हर्ष कौन था? तो हर्ष जो था उपयुक्त में सभी था, पुष्यभूति वंश के प्रतापी सम्राट, यानी उपयुक्त में सभी। पैंसठ देखिए हर्षवर्धन की तुलना में किस, किसने, किससे की जाती है? तो अशोक और समुद्रगुप्त से। छियासठ देखिए कह रहा है हर्षवर्धन का दरबारी लेखक कौन था? तो यह जो था बाणभट्ट था, करेक्ट आंसर ख हो जाएगा। सड़सठ देखिए हुड़ कौन थे? तो हुड़ जो थे उपयुक्त में से सभी थे, चीन की बंजारा जाति, मंगोल जाति की सिथिन शाखा और लुटेरे तीनों। अड़सठ देखिए गुप्त साम्राज्य के पतन का कारण था, तो क्या था? घ हो जाएगा अयोध्या उत्तराधिकारी, सॉरी अयोग्य उत्तराधिकारी और हुड़ों का आक्रमण और स्कंदन गुप्त की मृत्यु। उनहत्तर देखिए फाहियान कौन था? तो आप लोग क्वेश्चन जानते ही वो एक, एक दार्शनिक था। सत्तर देखिए कह रहा है चंद्रगुप्त द्वितीय किसका पुत्र था? तो द्वितीय के बात कर रहा है दोस्तों समुद्रगुप्त का था। इकहत्तर कह रहा है रामगुप्त किसका पुत्र था? तो समुद्रगुप्त, घ हो जाएंगे।
बहत्तर देखिए कह रहा है चोल शासक की आदित्य विशेषता क्या थी? तो यह जो थी ग्राम स्वायत्त थी, यानी करेक्ट आंसर ग हो जाएगा। तिहत्तर देखिए चोल शासक की स्थापना किस शताब्दी में हुई थी? तो नौवीं शताब्दी में। चौहत्तर देखिए बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण किया था, तो कब किया था? सात सौ बारह ईसा पूर्व में, सॉरी ईस्वी में किया था। पचहत्तर देखिए कह रहा है मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, इतना नहीं है। छिहत्तर सतहत्तर पर चलिए। अशोक जो थे उपरोक्त में सभी थे बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, वह सभी धर्मों का आदर करते थे और उसमें सांप्रदायिक नहीं, सांप्रदायिकता नहीं थी। सतहत्तर का घ हो जाएगा। अठहत्तर देखिए प्रारंभिक जीवन में चंद्रगुप्त क्या था? तो उपरोक्त में सभी नंदों का नौकर था, मगध का सेनापति और धनानंद का सेनापति था। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। उनासी कह रहा है चाणक्य कौन था? तो चाणक्य आप लोग जानते हैं उपरोक्त में सभी कुटिल गोत्र और ब्राह्मण। चाणक्य चाणक्य ग्राम का निवासी एक योग विद्वान तथा दूरदर्शी राजनीतिक था। आगे क्वेश्चन देखिए अस्सी, अस्सी इंपॉर्टेंट उतना क्वेश्चन नहीं है। इक्यासी देखिए चंद्रगुप्त और चाणक्य ने किस आक्रमणकारी को सबसे पहले भारतीय क्षेत्र से भगाया था? तो सिकंदर को। करेक्ट आंसर आपका क हो जाएगा। बेरासी देखिए कह रहा है इंडिका पुस्तक तो मेगास्थनीज द्वारा लिखा गया है, आप लोग जानते ही होंगे। तिरासी देखिए मौर्य वंश नाम क्यों पड़ा? तो उपरोक्त में से सभी, क्योंकि चंद्रगुप्त द्वारा मूरा नामक दासी का बड़ शंकर पुत्र था। ख क्योंकि उसका गोत्र मूर था। ग कह रहा है क्योंकि वह मौर्य क्षत्रिय वर्ण का था। चौरासी देखिए सिकंदर था, तो सिकंदर क्या था? उपरोक्त में से सभी था, फिलिप का पुत्र, यूनान निवासी और मकदूनिया का शासक। पचासी हटाइए, छियासी हटाइए, सतासी देखिए हर्षवर्धन ने किस तिथि को शासन की बागडोर संभाली थी? तो सात सौ सात ईस्वी में। आगे क्वेश्चन अट्ठासी देखिए पल्लव का शिक्षा का केंद्र था, तो कांची था। करेक्ट आंसर ग हो जाएगा। नवासी देखिए पर्शियन आक्रमण का काल था, क हो जाएगा पाँच सौ पचास से तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व। नब्बे देखिए किसके प्रभाव से भारत में पान, पान प्रांतीय शासन का सूत्रपात हुआ? तो पर्शियन के। करेक्ट आंसर घ हो जाएगा। इक्यानवे देखिए फाहियान कब भारत आया था? तो तीन सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में, ईस्वी में आया था, ईसा पूर्व नहीं। बानवे देखिए नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो धना महापद सॉरी महापद्मनंद शूद्र थे, क हो जाएगा बानवे का। तिरानवे देखिए, तिरानवे हटाइए। चौरानवे देखिए गौतम बुद्ध का जन्म निम्न में से किस स्थान पर हुआ था? तो लुम्बिनी में हुआ था। करेक्ट आंसर घ हो जाएगा। आगे क्वेश्चन पंचानवे देखिए कह रहा है जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? तो यह जो थे पार्श्वनाथ थे। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, देख लीजिएगा। पंचानवे, छियानवे हटाइए, संतानवे हड़प्पा कालीन लोगों द्वारा निम्नलिखित में से क्या नहीं उप-, उपजाया जाता था? तो दाल नहीं उपजाया जाता, संतानवे का ख हो जाएगा। अंठानवे देखिए कौन सबसे पुराना वेद है? तो ऋग, यहाँ पर देखिए सबसे पुराना वेद करा है तो ऋग्वेद है, इधर गलत दिया है, ऋग्वेद का हो जाएगा। निन्यानवे देखिए बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? तो सिद्धार्थ था, करेक्ट आंसर ख हो जाएगा। यह लास्ट क्वेश्चन है सौ, इसके बाद सौ क्वेश्चन और लेकर आएंगे, दो वीडियो सौ सौ करके। इसके बाद इसमें से निचोड़ डेढ़ सौ क्वेश्चन देंगे लास्ट में। सौ नंबर देखिए निम्नलिखित में से कौन सा अध्याय का प्रथम महान संरक्षक था? तो यह अजातशत्रु था। तो अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।